बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का बिहार विधानमंडल के अंदर अश्लील और गंदी बातें करना अब उनको भारी पड़ता नजर आ रहा है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के खिलाफ अब राष्ट्रीय महिला आयोग सामने आ गया है। जी हां, आपको बता दें कि राष्ट्रीय महिला आयोग ने नीतीश कुमार के इस बयान की, इस टिप्पणी की कड़ी निंदा की है और साफ तौर पर एक पत्र जारी करते हुए राष्ट्रीय महिला आयोग की तरफ से ये कहा गया है कि अब नीतीश कुमार को माफी मांगनी होगी। दरअसल आपको मालूम है कि लगातार नीतीश कुमार ने जो कल बयान दिया था, पहले उन्होंने बिहार विधानसभा के अंदर बातें कही, उसके बाद बिहार विधान परिषद के अंदर जो उनका बयान था, जो महिला और शादी पर उन्होंने टिप्पणी की थी, उसके बाद लगातार वो वीडियो वायरल हो रहा है। उसके बाद लगातार बिहार में इस वक्त बवाल मचा हुआ है। हर कोई नीतीश कुमार के इस टिप्पणी, नीतीश कुमार के इस बयान की निंदा करते नजर आ रहा है और ऐसे में अब नीतीश कुमार की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है। राष्ट्रीय महिला आयोग ने साफ-साफ ये लेटर जारी करके कह दिया है कि नीतीश कुमार ने महिलाओं को लेकर के जो टिप्पणी की है वो भी सदन के अंदर, वो बेहद ही निंदनीय है। नीतीश कुमार को अब देश की तमाम महिलाओं से माफी मांगनी होगी। पत्र में क्या कुछ लिखा गया है राष्ट्रीय महिला आयोग की तरफ से, हम आपको वो भी बताते हैं। उससे पहले आपको बता दें कि कल जिस तरीके से सदन के अंदर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शादी को लेकर के टिप्पणी की, महिलाओं को लेकर के टिप्पणी की, उसके बाद नीतीश कुमार की काफी निंदा की जा रही है। जिस तरीके से उन्होंने जो बातें रखी हैं और जिस तरीके से आप कह सकते हैं जो गंदी बातें उन्होंने की हैं, उसके बाद अब लगातार नीतीश कुमार जो है वो विपक्ष के भी निशाने पे हैं। ऐसे में सबसे पहले इस मामले की संज्ञान राष्ट्रीय महिला आयोग ने ली है। राष्ट्रीय महिला आयोग ने पत्र जारी करके क्या लिखा है हम आपको वो बताते हैं। देखिए, महिला आयोग ने नीतीश कुमार के भाषण पर अपना आधिकारिक बयान जारी किया। आयोग की तरफ से ये कहा गया है कि राष्ट्रीय महिला आयोग बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा विधानसभा में महिलाओं के प्रजनन क्षमता और शिक्षा और इसे देश की जनसंख्या से जोड़ने के संबंध में दिए गए बयान की कड़ी निंदा करता है। ऐसी टिप्पणियां न केवल गलत हैं बल्कि महिलाओं के अधिकारों और विकल्पों के प्रति बेहद ही असंवेदनशील भी है। इन अत्यंत आपत्तिजनक टिप्पणियों के लिए देश भर की महिलाओं से बिहार के मुख्यमंत्री यानी कि नीतीश कुमार को माफी मांगनी चाहिए। आपको बता दें कि नीतीश कुमार न सिर्फ विधानसभा बल्कि विधान परिषद में भी सेक्स को लेकर के ऐसी बातें कह रहे थे कि सभी जगह इसकी चर्चा होना शुरू हो गई है। लोग मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के इस बयान को सुन करके काफी दंग रह गए थे। तो देखिए, सदन के अंदर इस तरीके की बातें करने के बाद अब नीतीश कुमार लगातार फंसते हुए नजर आ रहे हैं और राष्ट्रीय महिला आयोग ने अब साफ-साफ ये पत्र लिख कर कह दिया है कि जिस तरीके की टिप्पणी उन्होंने महिलाओं को लेकर के और शादी को लेकर के की है, उसके बाद अब नीतीश कुमार को देश की महिलाओं से माफी मांगनी होगी। बिहार में इस वक्त इस मामले को लेकर के खूब बवाल मचा हुआ है। नीतीश कुमार पर चौतरफा हमला जो है वो किया जा रहा है। महिला विधायक जितनी भी सदन में मौजूद थी उन्होंने बाहर आकर के नीतीश कुमार के बारे में जो अपनी बातें हैं वो भी कही।
कई बीजेपी की महिला विधायक ऐसी थी जो बाहर आकर के रोने भी लगी, क्योंकि जिस तरीके से शर्मनाक तरीके से नीतीश कुमार ने सदन के अंदर तमाम महिला विधायक और तमाम लोगों के बीच जो इस तरीके की बातें कही, उसके बाद बिहार में इस वक्त काफी बवाल मचा हुआ है। ऐसे में अब राष्ट्रीय महिला आयोग की तरफ से साफ-साफ ये कहा गया है कि नीतीश कुमार को इस बयान के बाद अब देश की महिलाओं से माफी मांगनी होगी। आप इस बारे में क्या राय रखते हैं, कमेंट सेक्शन में जाकर के आपकी राय जरूर बताएं। फिलहाल इस खबर में इतना ही। तमाम बड़ी खबरों के लिए आप फर्स्ट Bihar Jharkhand के साथ बने रहिए। धन्यवाद।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.